एक्टर satish kaushik case में एक नई जानकारी सामने आई है जो बहुत ही चौंकाने वाली है। आपको बता दें कि सतीश कौशिक होली सेलिब्रेट करने अपने दोस्तों के साथ दिल्ली गए थे और वहां उनकी अचानक मौत हो गई। और जब दिल्ली पुलिस इसकी जांच कर रही है तो उनको कई चौंकाने वाले राज सामने आए। आपको बता दें, सतीश कौशिक की मौत के बाद जिस फार्म हाउस में सतीश कौशिक अपने फ्रेंड्स के साथ पार्टी कर रहे थे, जब पुलिस जांच करने उस फार्म हाउस पे गई तो उन्हें कुछ आपत्तिजनक दवाइयों के पैकेट मिले हैं। फार्म हाउस सतीश कौशिक के दोस्त विकास मालू का है। और आपको बता दें, जब पुलिस विकास मालू से जब पूछताछ करने की कोशिश कर रही थी तब उन्हें पता चला कि विकास मालू तो पहले से ही फरार हो गए हैं और उनके ऊपर एक रेप केस भी चार्ज है। पुलिस अब ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि फार्म हाउस से बरामद दवाइयों के पैकेट किसके लिए थे और किसने इसका इस्तेमाल करा, उनसे सतीश कौशिक का कोई संबंध है या नहीं, ये जांच के बाद साफ होगा। पुलिस को साथ में ये भी पता चला है कि विकास मालू पर जो सतीश कौशिक के दोस्त थे, जिस फार्म हाउस में पार्टी चल रही थी वो इन्हीं का था, उनके दोस्त पर एक सालों पुराना रेप केस चल रहा है। पुलिस ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि ये केस कब और कहां दर्ज किया गया था। इसके अलावा होली वाले दिन फार्म हाउस में जो 10 से 12 लोग आए थे उनकी भी लिस्ट दिल्ली पुलिस ने तैयार कर ली है। अब उनसे पूछताछ की जाएगी। हालांकि पुलिस के अधिकारियों का कहना है कि पोस्टमार्टम में कोई संदिग्ध नहीं आया है, डॉक्टर्स ने इसे हार्ट अटैक ही बताया है। बाकी शरीर में क्या कुछ था वो पूरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद साफ होगा। इसके लिए बिसरा सैंपल प्रिजर्व करवा दिए गए हैं। साथ ही पुलिस ने यह भी बताया कि सतीश कौशिक को अस्पताल ले जाने से पहले पुलिस को किसी भी तरह की कोई जानकारी नहीं दी गई थी और वहीं हॉस्पिटल की तरफ से पुलिस को जानकारी दी गई। क्योंकि ये दिल्ली से गए थे तो दिल्ली पुलिस ने तय किया कि इनका पोस्टमार्टम दिल्ली के ही दीनदयाल हॉस्पिटल में मेडिकल बोर्ड द्वारा करवाया जाएगा। साथ ही पुलिस सूत्रों ने बताया कि जो लोग सतीश कौशिक को अस्पताल लेकर गए, पुलिस उनके संपर्क में है। पुलिस इस मामले में कई एंगल से जांच में जुट गई है। ऐसा माना जा रहा है कि जल्द ही मौत की वजह साफ हो जाएगी।